आज जिस मुवी को मैं explain करने वाली हूँ, ये 2016 में release हुई एक psychological horror film है मुवी में एक ऐसे अजीब wellness center को दिखाया जाता है, जहां एक बार जाने के बाद कोई भी लॉट कर वापस नहीं आना जाता है किया है, story शुरू करने से पहले आप लोगों से एक request है, जो कोई भी मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज चैनल को subscribe करके bell notification को on कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी, तो प्लीज एक like और एक comment ज़रूर कर देना, ताकि मुझे और ऐसे वीडियो बनाने की motivation मिले तो कहानी में एक young ambitious आत्मी को दिखाया जाता है, जिसका नाम है Lockhart, जो एक large financial service company का executive होता है अब company के कुछ important deals को handle करने के लिए company के CEO Mr. Pam Rook की sign चाहिए होता है लेकिन Pam Rook के वे होते हैं Switzerland की एक wellness care center कम spam में अपना मान से थकान दूर करने दो हपते के लिए लेकिन जब company के boards members को Pam Rook की एक चिठ्थी मिलती है, जहां लिखा था कि वो और वापस नहीं आना चाते है तो board of directors Lockhart को उस पार में भीज़ देते हैं Pam Rook को वापस New York लेके आने के लिए तो इसके बाद Lockhart Switzerland आ जाता है और एक taxi rent करके निकल जाता है स्पार के लिए जो की गाउं से दूर उपर एक हील पर था, जाते ही टाइम एक गाउवाला उसके कार पर ट्रिंग फेकता है कांट्राइवे लोकर्ट को बताता है, हील में रहने वाली लोगों के लिए गाउवालों का ऐसा बरताव का कारण उनका 200 साल पूराना इतिहास है अभी जो स्पा है वो बहुत पहले एक किला हुआ करता था, जहां नवाब रहा करते थे वहां का आखरी नवाब अपने ब्लट लाइन को लेके बहुत पर्टिकुलर था उसका मानना था बस उसकी खुद की बेहनी उसके बच्ची की माँ बन सकती है लेकिन शादी वाली रात को गाउवाले किले में आ जाते हैं और नवाब के बेहन को उसी के सामने जन्दा जनाकार मार डालते हैं और किले को भी आग लगा देते हैं अब यही इंट्रिस्टिंग कहानी सुनते हुए लोखार्ट स्पा पहुंच जाता है लेकिन विजिटर आर्स खतम हो जाने के कारण उसको पैम रूप के साथ मिलने नहीं दिया जाता है वो उस स्पा के मैनेजर डॉक्टर पीटरसन को बताता है कि वो बहुत दूर से आया है पैम रूप को किसी जरूरी काम से वापस लेके जाने के लिए लेकिन पीटरसन बताता है कि पैम रूप शाम के साथ मज़े अवेलेवल होंगे तब तक अगर लॉक्टर पीट कर सकता है तो वो उन तुनों की मुलाकात करवा देगा अभी ये सुनने के बाद लॉक्टर राजी हो जाता है और क्योंकि वहाँ स्पा में कोई नेटवर्क नहीं होता है तो वो कॉल करने वापस स्पा से होटेल आ रहा होता है जहाँ निकलते ही रस्ते में उसके कार का आक्सिडेंट हो जाता है अब तीन दिन बाद लॉक्टर को भोष आता है और वो अपने आपको स्पा में ही पाता है और तभी उसकी मुलाकात स्पा के डिरेक्टर टॉक्टर हेंटरिक बॉलमर से होता है जो उसको बताता है कि अक्सिडेन में उसका पैर तूप चुका है और ये खबर उन्होंने लॉक हार्ट के आफिस में भी दे दिया है तो उसको आफिस का टेंशन लेने के ज़रूरत नहीं है वो लॉक हार्ट को कुछ दिन उनकी स्पार ट्रेट्मेंट को ट्राइ करने के लिए कहते है और ठेर सारा पानी पीते रहने के लिए भी बोलते है क्योंकि यहां के पानी को बहुत खास और अच्छा माना जाता है हेल्थ के लिए अब वॉल्मर के रूम से चले जाने के बाद जब लॉक हार्ट पानी पी रहा था तब वो पानी में एक छोटा सा बग नोडिस करता है लेकिन जादा ख्यान ना देके वो स्पा को एक्स्प्लोड करने चला जाता है जा हर कोई पेशेंट स्पा के हाइडरो थरफी ट्रीटमेंट से काफी खुश नजर आ रहा था लॉक हार्ट स्पा में खूंते हुए स्टीम बात के तरफ चला जाता है जहां उसकी मुलाकात पैम भूग से होती है और दोनों कमपनी के इशूस के बारे में बात करने लगते है और लॉक हार्ट फाइनली मना लेता है पैम भूग को साथ में नियॉयॉक चलने के लिए इसके बात लॉक हार्ट की वहां के कुछ मरीजों के साथ भी जान पैचान होती है जैसे कि मीसेस वाटकिन्स और एक प्यारी सी लड़की हैना वो उन सब को नियॉयॉक वापस चले जाने के बात बताता है जहां बाकी लोग सुनके खुश होते हैं लेकिन हैना कहती है कि आज तक कोई वापस नहीं गया है इसके बात लॉक हार्ट पैम भूग से मिलने चला जाता है लेकिन पैम भूग उसको कहीं नहीं मिलता वो सीथा डाइनिंग हौल पर जाता है जास सब लोग डिनर कर रहे थे वालमर से पूचता है कि पैम भूग कहा है जिसके रिपलाई में वालमर कहता है कि पैम भूग का हेल्फ पहले से खराब हो गया है बिजनिस को लेकिन डिसकुशन की वज़ा से लेकिन लोग हाट चिलाते हुए कहता है कि वालमर अमीर पैसो वाले लोगों को लूट रहा है पानी के नाम पे लेकिन वो कैसे भी करके पैम भूग को यहां से लेके जाएगा बट तब ही उसके नाम से खोन निकलने लगता है और वो वही पे बेहोश हो जाता है अब नेक्स सीन में दिखाया जाता है जहां वालमर उसके केविन में लोग हाट का चेक अप कर रहा था चेक अप के टाइम लोग हाट हैना की फोटो वालमर की टेबल पे नोटिस करता है हैना के बारे में पूछते ही वालमर उसको एक स्पेशल केस बताता है और Lockhart के accident के time कुछ किये गए test results अच्छे ना होने के कारण उसको hydrotherapy लेने के लिए suggest करता है जिसके Lockhart राजी हो जाता है लेकिन साथ ही साथ वो Pam Brook का file भी चोड़ी कर लेता है इन सब चीजों की बीश Lockhart और एक चीज काफ ही notice करता है के Walmart, Peterson, बहा के staffs and even Hannah भी एक blue bottle से drops लेते रहते हैं जिसको वो लोग vitamins कहते हैं अब Lockhart की treatment चालू होती है जहां उसको बड़े से water tank के अंदर रखा जाता है लेकिन कुछ दिर बाद उसको इन मचली दिखते हैं अपने साथ पानी में जिससे वो बहुत panic हो जाता है और जब tank से बाहर आने की कोशिश करता है तो उसका breathing tube निकल जाता है और वो almost do भी कहा था कि तभी वहाँ की staff tank का दर्वाजा खोल देते हैं और Lockhart निकल की जब वापस tank में देखता है तो वहाँ पानी में कुछ भी नहीं होता है अब next day मिसस वाटकिन्स अन Lockhart की मुलाकात होती है जहां वो लोग नवाव और उसके बहन को लेके बात करने लगते हैं मिसस वाटकिन्स बताती है काव वालों ने ये जगा सिर्फ इसलिए नहीं जलाई थी क्योंकि नवाव उसके बहन से शादी करना चाता था बलकि इधर किले में मजदूरों के उपर किसी तरह के medical experiments किये जाते थे और गाओं के लोग भी missing होने लगे थे बाद में इन में से कुछ लोगों की लाशे किसानों को खेत में मिली थी बहुत ही बुरी हालात में एक तम सुकी हुई इजिप के ममीस की तरह अभी ये बात बोल के मिसिस मॉटकिन्स अपने treatment के लिए चली जाती है और इधर लॉखाट फिर से हैना से मिलता है और उसको टाउन तक cycle पर right देने के लिए कहता है अब वो लोग एक local pub में आते हैं जहां लॉखाट हैना को beer offer करता है हैना के लिए first time था किसी लड़के के साथ ऐसे बाहर आना और beer पीना भी क्योंकि उसको स्पास है बाहर निकलने की permission ही नहीं है लॉखाट उसके माता पिता के बारे में पूछने पर वो बताती है कि उसकी माँ उसकी बच्चपन में ही जलके मर गई थी और बॉलमन ने कहा है कि जब वो ठीक हो जाएगी तब उसका पिता उसको लेने आएगा अब लॉखाट यहाँ टाओं में कोई डॉक्टर टूनने आया था जिसको वो पैम रुक कर रिपोर्ट दिखा सके पब के मालिक से उसको एक जानमरो के डॉक्टर के बारे में पता चलता है और वो हैना को पब में पेट करने के लिए कहके उस डॉक्टर से मिलने चला जाता है अब वो डॉक्टर रिपोर्ट देखकर बताता है कि पैम रुक का दाथ तोट जा रहा है chronic dehydration की वज़ा से अब Lockhart इस बात से काफी surprised होता है क्योंकि इस पाँ में हर टेम पानी ही पिलाय जाता है तो ऐसे कैसे हो सकता है लेकिन तब ही उसको 200 साल पहले नवाब के experiment से मरे हुए लाशों की बात याद आती है और उसको इन दोनों matters के बीच कोई connection है ऐसा लगनी लगता है उस डॉक्टर से Lockhart को ये भी पता चलता है कि नवाब की बहन बीमार नहीं थी उसको बस कुछ problems थे जिसके कारण बच्चा नहीं हो रहा था और नवाब इसी का क्यों ढूंड रहा था इसके बात Lockhart अब pub में वापस आता है और New York phone लगाता है ये जाने के लिए कि Pam Brug को पहले सी कोई ऐसी बिमारी थी या नहीं लेकिन office से बता जाता है कि Pam Brug अपने health को लेकि काफी concern था इसलिए वो खुद के health का काफी ख्याल रखता था और उसको ये भी पता चलता है कि किसी ने भी उसके accident की खबर office में inform नहीं किया था तो Wallman ने उससे छूट बोला है अब इधर pub में हैनाव डांस करने लगती है और गाव का एक लड़का उसको छेडनने लगता है इसलिए वहाँ Lockhart की उस लड़के से fight हो जाती है और तभी वहाँ Wallman आ जाता है और उन दोनों को वापस ले जाता है अब स्पा में आने के बाद Lockhart की दाथ निकलाती है और वो खुद के सावालों का जवाब ढूनने स्पा की restricted area में चला जाता है वो एक रून में जाती ही उसको Mrs. Watkins मिलती है वो Lockhart को बताती है के नवाब की वेहन pregnant थी लेकिन गाउवालों ने पेट में से गर को काट के पानी में फेग दिया था लेकिन तब भी वो बच्चा बच गया था अब Lockhart किसी और एक रून में जाती ही उसको Pam Room के साथ साथ और भी कही सारी patients दिखते हैं एक water tank के अंदर जो की सब डेट नजर आ रहे थे अब उस रूम से निकलते वक्त वालमर उसको देख लेता है और उसको एक रूम में ले जाके जबर दस्ते उसके और एक दाग को रिल करके उखार देते हैं लेकिन Lockhart वहाँ से चैसी तैसे निकल कर बाहर आ जाता है मिली हुई है तब ही वहाँ पैम्रूग भी आ जाता है जिसको Lockhart ने डेट समझा था पैम्रूग वहाँ उल्टा Lockhart पर ही ब्लेम देता है और कहता है Lockhart उसको जबर दस्ते यहां से ले जाना चाता है अब Lockhart परशान हो जाता है और उसके पास कोई चैस नहीं होता है सिभाई वाल्मर के साथ वापस लौट जाने के इसके बाद Lockhart की प्रॉपर हाइड्रोथेरपी शुरू होती है और वो भी दीरे दीरे पैम्रूग की तरह ही यकिन करने लगता है कि वो सच में बिमार है और उसको ठीक होने के लिए इधर ही रहना चाहिए लेकिन एक दिन उसको अपने पीता की याद आती है जिनोंने खुद के उपर लगाएगे फेक allegations के चलते सुसाइड कर लिया था लेकिन लौकार डिसाइड करता है कि वो होप नहीं छोड़ेगा और सच्चा ही जानके रहेगा वो अपने पैर पर लगे plaster को खोल देता है जिसे उसको पता चलता है कि उसकी पैर तो कभी तूटी ही नहीं थी अब वो एक restricted quarter में चला जाता है जहां वो रोज राद bodies को ले जाते हुए देखता था वहाँ उसको बाकी लाशों के साथ Mrs. Watkins की सूखी हुए लाश भी मिलती है और वो उन लाशों को पानी में फेकते हुए भी देखता है जिसके बाद इन मचली उन bodies को खा जा रहे थे अब तभी वहाँ का केर टेकर उसके हमला कर देता है लेकिन लॉक हाट उसको मार के वहाँ से निकल जाता है अब इदर हैना को दिखाया जाता है स्वीमिंग फूल में जहां उसको पीरियेट्स आ जाने पर ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है और तभी वहाँ पूल में इन मचलिया आ जाती है लेकिन अजीब बात ये थी कि इन मचली उसके उपर हमला नहीं करते बैस उसके चारों तरब घूमने लगते हैं हैना डर जाती है और पूल से बाहर आ जाती है अब क्योंकि हैना को पीरियेट्स का कोई भी आइडिया नहीं था तो वो खुद को बीमार समझती है और वालमर को बतानी डाइनिंग हॉल में आ जाती है अब लॉखहर्ट भी डाइनिंग हॉल में आ जाता है और सारी patients के सामने वालमर को सुनाने रगता है कि कैसे वो सब को बीमार कर रहा है लेकिन strangely सारी patients उसी के एगिस्ट में चले जाते हैं और खुद को बीमार बताने लगते हैं जैसे कि उनको कोई hypnotize कर दिया हो अब Lockhart की आप filtration unit में खुलती है वालमर जबर्दस्ती एक tube उसके मूँ में घुसा देता है जिससे कि इल्वाला पानी उसके body में जा सके इस पर वालमर लॉक हर्ट के लगए के सारी allegation को कबूल करता है कि कैसे नवाब के किये गए आविशकार को वो इस्तमाल कर रहा है वो ऐसे लोगों को use करता है जो पैसे वाले है लेकिन उनको देखने वाला कोई नहीं नवाब जो चीज गाव वालों के साथ जबर्दस्ती करता था लेकिन वालमर सब को believe दिलाता है कि वो लोग बिमार है और ये सब एक therapy का ही part है वालमर इल के बारे में भी बताता है कि कैसे दुनिया के दूसरे जगा के पानी में इल्मचलिया कुछी साल survive कर पाते हैं बट इधर के पानी में 300 साल बचते हैं अब ये इल्मचली वाला पानी इंसानों के लिए बहुती dangerous होता है इससे इंसान hallucinate करने लगते है लेकिन जब ये इल्मचल पानी को इंसान के बारे में से सही तरीके से छान लिया जाता है तो उससे ये पानी शुद्ध हो जाता है और एक life giving essence बन जाता है जो कि Lockhart as a vitamin उन लोगों को लेते दिखा था अब scene change होता है जब वालमर हैना को एक new dress gift करता है और वो बताता है कि वो अब ready हो चुकी है अब ये चीज़ हमको आगे पता चलेगी कि उसने ऐसा क्यों बोला इसके बाद हैना Lockhart से मिलने जाती है जहां Lockhart की दान फिक्स्ट कर दिये गई थी और वो भी बाकी patients की तरह ही बात करने लगा था अब रात को वोल मेर एक party throw करता है स्पा के स्टाप्स के लिए और हैना को एक room में लेके जाता है इधर Lockhart को मिस्स वाटकिन्स की बात याद आती है जहां उन्होंने बोला था कि बच्चा survive कर गया है और मिस्स वाटकिन्स की puzzle में से एक note भी मिलता है जहां लिखा था she doesn't know अब office में Lockhart को एक पुरानी तजविद दिखाई देती है जो के किले को जला देने के बाद reconstruction के time का है उस picture में उसको एक आदमी दिखता है जिसका move bandit से पुरा cover था और उसके साथ एक बच्ची भी दिखाई देती है जिससे Lockhart को सब कुछ समझा जाता है अब इधर Walmart Hannah के हाथ पैर बाद देता है और rape करने की कोशिश करता है लेकिन तब ही वहाँ Lockhart आ जाता है और Hannah को Walmart की बेटी बताता है मतलब वो इतना ही पागल संकी इंसान था के बेहन बेटी कुछ भी नहीं देखा उसने खैर दोनों में fight शुरू हो जाती है और Walmart अपने मूँ से fake skin निकाल देता है इधर confirm हो जाता है कि Walmart ही नवाब है जो cure वो लोग हर टाइम लेते रहते हैं उसी के मदद से आग लगने के बाद भी नवाब बच जाता है और क्योंकि ये cure उसके बेहन को भी दिया जाता था तो इसलिए बच्चा भी survive कर गया था लेकिन आग लगने के बाद उसके बेहन नहीं बच पाती है और इसी cure की वज़ा से नवाब और हैना दो century तक survive कर लेते हैं बिना किसी बुरा पे के अब नवाब और लॉकहर्ट की बीच जो fight हो रही थी उसमें लॉकहर्ट नवाब के उपर आग लगा देता है और हैना को बचानी चला जाता है इधर आप धीरे-धीरे फैलने लगती है पूरे स्पा में और नवाब भी खुद के बॉड़ी में लगी हुई आप को पुझा के लॉकहर्ट को मारते हुए इलम अचली वाला पानी के सामने लेके आता है और उसको उसमें फीटनी की कोशिश करता है लेकिन तभी हैना आ जाती है और उसके पीता को मार डालती है और नवाब उस पानी में गिर जाता है और इलम अचली उसको खाने लगते है अब लॉकहर्ट और हैना जल्दी-जल्द इस पार से निकल के साइकल लेके बाहर जाने लगते है कि तब ही कार के साथ उनकी टककर हो जाती है और कार मेंसे वही बोर्ड मेंबर्स निकलते हैं वो लोग इधर आ गये थे क्योंकि पैम रुक और लगहाट को वो लोग कॉंटेक्ट नहीं कर पा रहे थे और उनकी कोई भी खबर भी नहीं मिल पा रही थी लेकिन लोगहाट उनको साब साब बता देता है कि पैम रुक मर चुका है बोर्ड मेंबर्स अब कोई आप्शन ना देखके लोगहाट को कार में बैटके उनकी साथ चलने के लिए कहता है ताकि कमपनी में जो भी इशूस हुआ है उसका ब्लेम वो लोगहाट पे दे सके